Hello friends, welcome to JCECEB Xam Info. दोस्तों, JCECEB Xam Info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं बीएड जो एडमिशन हो रहा है बीएड कोर्स में सेकंड काउंसलिंग से रिलेटेड, तो उसका जो आवंटन सूची आया था, मतलब अलॉटमेंट लिस्ट जो जारी किया गया था, उसमें कुछ त्रुटि हुआ था, उसी से रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट सूचना है कि वो रद्द कर दिया गया है। तो संशोधित जो revised आएगा अलॉटमेंट लिस्ट स्टूडेंट्स का, जो सेकंड राउंड काउंसलिंग का बीएड का, वो कब तक आएगा और कब तक एडमिशन आप करा सकते हैं और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन है तो आप आई बटन से देख सकते हैं, वीडियो उसमें है, उस वीडियो से आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और फाइनल मेरिट लिस्ट देखना चाहते हैं, उसका PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन होकर आप डाउनलोड कर सकते हैं सेकंड राउंड काउंसलिंग का फाइनल जो है मेरिट लिस्ट की कितना स्टूडेंट्स का कितना रैंक आया था, जिसके आधार पर काउंसलिंग हुआ था और काउंसलिंग होने के लिए क्या कॉलेज में कितना सीट है, कैटेगरी वाइज कितना सीट बचा था सेकंड राउंड काउंसलिंग में। तो सेकंड राउंड काउंसलिंग का जो सीट मैट्रिक्स देखना चाहते हैं तो वो भी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं नोटिस क्या है। ये नोटिस बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है। तो बीएड पाठ्यक्रम के शैक्षणिक सत्र 2020-22 में नामांकन हेतु देखिए आयोजित द्वितीय साक्षात्कार से अनुशंसित संशोधित आवंटन सूची के अनुसार नामांकन किए जाने से संबंधित अति महत्वपूर्ण सूचना। द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार जो सेकंड राउंड काउंसलिंग हुआ था उसके आधार पर परिषद द्वारा 15 फरवरी 2021 को जारी औपबंधिक जो सीट था, प्रोविजनली सीट मैट्रिक जो था अलॉटमेंट सीट, त्रुटिपूर्ण पाए जाने के कारण उसे एतद द्वारा रद्द किया जाता है। संशोधित सीट आवंटन जो है सूची परिषद द्वारा जारी कर दी गई है, जो अंतिम रूप से मान्य होगा। तो जारी कर दिया गया, वो अगर देखना चाहते हैं तो वो आई बटन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। जो revised था अलॉटमेंट लिस्ट स्टूडेंट्स का बीएड में, उसी के आधार पर आपका एडमिशन होगा और उसी के आधार पर आप डाउनलोड करिएगा अपना लॉगिन करके। साथ ही यहाँ पे संबंधित अभ्यर्थियों एवं संस्थानों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार के आधार पर जारी संशोधित सीट आवंटन सूची तथा संशोधित औपबंधिक सीट आवंटन पत्र जो है डाउनलोड करके क्या है संस्थान में, मतलब जिस कॉलेज में आपको सीट अलॉट हुआ है उस कॉलेज में जाके आपको एडमिशन करना है फ्रेश डाउनलोड करके। द्वितीय साक्षात उपरांत मतलब जो सेकंड काउंसलिंग हुआ उसके बाद पूर्व के त्रुटिपूर्ण सीट आवंटन के आधार पर वैसे अभ्यर्थी जो संबंधित संस्थान में नामांकन करा चुके हैं उनका नामांकन क्या होगा, रद्द समझा जाए। मतलब पहले जो डाउनलोड करके एडमिशन कर लिए हैं पहले ही, वो लोग का क्या रद्द समझा जाए, जो नया है उसके आधार पर आपको एडमिशन कराना है। संशोधित सीट आवंटन सूची के अनुसार जारी आवंटित संस्थान में उन्हें नामांकन कराना अनिवार्य होगा। जो revised है उसी के आधार पर आपको एडमिशन कराना होगा, नहीं तो जो पहले कराए हैं वो क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, रद्द माना जाएगा।
साथ ही अभ्यर्थियों की कठिनाइयों को देखते हुए द्वितीय ऑनलाइन साक्षात्कार। अब देखिए बहुत से स्टूडेंट एडमिशन करा लिए होंगे तो वो लोग का बहुत सा प्रॉब्लम होगा, तो उसी को देखते हुए डेट को क्या किया है, एक्सटेंड कर दिया गया है कि इतना डेट तक आप एडमिशन करा सकते हैं और रिवाइज डाउनलोड करके। तो आपके पास एक टाइम दिया हुआ है लगभग अच्छा खासा दिन, तो वो आप इस विद इन टाइम में क्या कर सकते हैं, एडमिशन करा सकते हैं। तो इश्यू ऑफ allotment letter तो है पंद्रह फरवरी से बीस फरवरी तक पहले, उसको अब बढ़ा करके क्या किया है, उन्नीस फरवरी से पच्चीस फरवरी तक revised एक्सटेंडेड डेट है, यहाँ पर बढ़ा करके उन्नीस से पच्चीस कर दिया गया। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और साथ ही एडमिशन इन कंसर्न इंस्टीट्यूट, मतलब किस कॉलेज में आपको सीट अलॉट हुआ है तो उसमें एडमिशन के लिए डेट भी वही है, उन्नीस फरवरी से पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस का यहाँ पे। तो लगभग एक सप्ताह का टाइम दिया हुआ है, तो आप एडमिशन आराम से करा सकते हैं। और न्यू अलॉटमेंट याद रखिएगा डाउनलोड करके, क्योंकि वो जो है पहले वो रद्द कर दिया गया, न्यू अलॉटमेंट जारी किया, उसी के आधार पर आपको एडमिशन लेगा कॉलेज में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये था information. Thanks for watching this video, keep supporting, keep watching, thank you very much.